हलो दोस्तों और्थोपेडिक से जुड़े विबिने वीडियोज की श्रंखला में एक बार फिर हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं दोस्तों समय समय पे हमारे पास दूर दूर से ACL के पेशिंट्स आते रहते हैं और अपना इलाज करा के जाते रहते हैं इसी श्रंखला में आज हमारे साथ दो जने हैं जो की डिफरेंट स्टेट से आये हैं अपना इलाज कराने के लिए और हम इनकी कहानी आप से शेर करना चाते हैं कि कैसे इनको ACL की चोट लग गई थी कैसे यह हमारे संपर्क में आये और इनकों ने कहां कहां इलाज लिया और अब इनका जो ऑपरेशन का एक्सपरियेंस था वो कैसा रहा तो सबसे पहले मैं अजे से बात करूँगा अजे आप कहां के रहने वाले हो जी सर मैं एटा जला के रहने बाला हूं जी जार और आपको जो एसल की चोट लग गई थी वह कैसे लग गई थी जी सार दो साल पहले मुझे चोट कबड़ी में लगी थी आप कबड़ी खेल रहे थे जी जी तो जब आपके चोट लगी तो उसके बाद आप खुद खड़े हो सकते थे या आपको कोई सपोर्ट की प्रिटा में आसपास या कुछ ऐसा कुछ आपको इलाज लिया था हां लिया था एक से करवाया था कई बार तो आगरा डॉक्टर से ट्रीटमेंट लिया तो उन्होंने बोला कि इसका उपरेशन होगा और उन्होंने अपनी बात को स्योली नहीं रख पाया तो मुझे वहां प वह प्रपर्ली एक्स्प्लेंट नीं कर पाये तो फिर आपको आपको एसल के बारे में कैसे पता चला में मैं अटकि आपका काई से और एक वीडियो आपका था तो में अब आपका वीडियो देखा और देरे-देखता गया आपका मुझे अच्छा लगा और में आपकी पास पर आप से कॉंटेक्ट किया तो फिर मैं आपको आपको आपका ऑपरेशन हो गया आपका ऑपरेशन के दोरान का experience कैसा रहा आपको कोई डर लगा कोई घबराट हुई आपको लगा काफी सारे लोग operation में डरते हैं कि बहुत दर्द होता है या फिर कुछ घबराट होती है तो कैसा रहा आपका experience experience काफी अच्छा था और डर लगा था पहले लेकिन जो आपरेशन के दौरान आपने सब कुछ दिखाया स्कीन पर दिखाया ये लगामेंट भी दिखाया तो मुझे confidence फिल हुआ फिर मुझे कोई डरने लगा अभी आपको सारी कस रहते हैं सिखा दी गई है अजी सब कुछ सिखा दे गया है आपने कौन से दिन से चलना फिडना स्टार्ट कर दिया था दूसरे दिन क्योंकि काफी सारे लोग मुझे फोन करते हैं उनका operation यूपी बिहार या यहीं अप पूरी बैंड कर सकते हो और शुरू में जैसे कि आप देख सकते हैं इनके पैर पे नी ब्रेस लगा हुआ है और यह वाकर से चल रहे हैं यह वाकर यह 15 दिन बाद छोड़ देंगे और जो इनको इनको 6 वीक बाद चोड़ देना है बाकि जो इनकी नी से बिलंग करते हो तो माल्दा से तो अल्रेडी हमारे पास मिथुन मंडल आ चुके हैं और शाहर देख दो जने और भी जो माल्दा से यहां सरजरी करा के गए हैं तो आपको कैसे आपको इसल की इंजरी कैसे हुई थी मैं घूमने गया था उधर पत्थर से स्लीप कर गिर गया सब्सक्राइब करने का तो फिर कि मैंने कराया लेकिन एक डॉक्टर आया और्थोपेडिक्स और उन्हें बोला एमराय करो अच्छा एमराय करने के बाद और नहीं बोला तो तुमारा एसल कॉंप्लिट्टिया तो आपको तो फिर आपने यूटूब कैसे आप यूटूब पे आये कैसे आपने वीडियो सर्च करने शुरू किये वहाँ पर आपको क्या प्रॉब्लम फील हो रही थी पर टुश्ट होड़ा था दो दिन दिन में चलने में दिकत हो रहा था फिर दुसरे दक्रों में बें दखाया तो उन्होंने बोला लाइप म में आ गया हूँगा ऐसा सुनके दोस्तों मैं इसा मैं इनको बीच में इंटरप्ट करना चाओंगा ऐसे भी मेरे पास बहुत सारे लोगों के फोन आते हैं जिनकों की लोक्टर बहुत द्रादा देते हैं कि जैसे आज भी मुझे गंगा नगर से एक फोन आया था कि उनको नहीं बोल दिया कि अब आप नीचे बैठना भूली जाओ या खेलना भूली जाओ या अपने दिमाग से निकाल दो कि अब तो आप कभी चल भी पाऊगे तो आपको बिल्कुल भी हताश होने की या दिमाग में नेगेटिव सोच लाने की जरूवत नहीं है एसल के बाद आ थोड़ी हिम्मत बंदी है और आपने बाकी भी हमारे पास काफी सारे एसल के लोग है उनसे बात की होगी ऑपरेशन कराने का एक फाइदा इन लोगों को ये भी होता है कि ये काफी सारे दस या पंदरा एसल पेशेंट से मिल लेते हैं क्योंकि एक वक्त पे हमारे पास बात पड़ेगी रेगुलर आपका एकसरसाइस करनी है एकसरसाइज में आप लोगों को कोई कमी निया आने देनी है तो समय समय पर वाटसएप एसल हैफ प्रोग्राम के दवारा हम आपको वाटसएप पे वीडियो बेच बेच करते रहेंगे चो इस गंटे आप कभी भी फोन करके मैसेज करके हमसे अपनी प्रॉलम पूछ सकते हैं कभी भी आपको ऐसा फील नहीं होगा कि कोई चीज है आपके मन में कोई डाउट है तो आपको हेल्प नहीं मिल रही है और आप लोगों ने भी अगर सर्जरी कहीं और भी करा लिए तो आप उनलाइन कंसल्टेशन पे करके निर्धारी शुल्क देके वाटसैप प्रोग्राम जोइन कर सकते हैं अगर आपको एक्सेसाइज का सपोर्ट नहीं मिल पा रहा तो हम आपकी पूरी हैल्प करेंगे आपको दुबारा से पूरी तरह फिट करने में तो बेस्ट ओफ लक आप दोनों को और आप पू